आरे किसान भायां कैसे हो उमीद करता हूँ आप सभी लोग ठीक हो सकते हो आज का वेडियो मेशी फर्गुशन दस पैंटी गोल बॉनेट का एक टेक्ट लेकाया हूँ भिकव इस वेडियो में इस टेक्ट की मैं पूरी जानके बताऊंगा आप वेडियो को एन तक जरू देखना वेडियो को पहली वाद देखते हो तो चैनल को सबसाइज कर देना और बहला एक घंटी को जरू दबा देना ताकि लेटेस वेडियो आपके पास जल्द ही पहुंचे और एक बास वेडियो को आप लाइक जरू कर देता है यह टेक्टर है दस पैंति यह पहुती अच्छा कंडिशन में यह टेक्टर है पहले बात यह करते हैं इस टेक्टर का मोडल कहां सा है तो मैं मोडल बदा देता हूं 2005 मोडल है यह टेक्टर है फिर बाद में इसके टाई की बात कर देते हैं इस टाई की बात कर देते हैं तो इसके पिछले टाई है 60 और 60% के बीच में फिर बाद में इसके अगले चके की बात कर देते हैं इसके अगले चके हैं जो कि यह 80 और 70% 60 और 80% के बीच में इसके अगले वाला चके हैं दोनोई MRF का टाई हैं बिलकुल टाई बिलकुल सबी टेक्टर वेल ओके हैं लिप्ड का काम कमप्लेट कैंची का काम कमपलेट इंजन सो परसेंट इंजन सो परसेंट का हैं इंजन टका टक अभी तक की इसने त्यार कर रहे हैं दो तिन मैंने से पहले इसका इंजन कर रहा है यह देख से तो वानेट के उपर थौक कला उड़ा हुआ है तो कला उड़ा है बिलकुल साब कंडिशन में ऐसे टेक्टर आपको कहीं भी नहीं मिलेगा बिलकुल कम बंचे हुआ है यह टेक्टर है ऐसे यह देख से तो बिलकुल अच्छा कंडिशन में यह आपको चतरी आपको साथ में मिलेगा यह देख से तो यह टेक्टर का नंबर आप नोट कर सकते हुआ आरजे 21 नागूर का पासिंग है यह टेक्टर आप मुबाइल पर सर्च करकर भी देख सकते हो बिलकुल अच्छा कंडिशन में यह टेक्टर आपको मिलेंगा और इस टेक्टर की मैं परज की बात करूँगा और इसका मैं मुबाइल नंबर भी देऊँगा आप संपरक कर सकते हो बिलकुल साप सुत्रा का टेक्टर है वेल ओक के कंडिशन में और एक साल की इसकी बैटरी है वो एक साल की गायन्टी है बिलकुल नुए है सलब इस्टाड यह टेक्टर आपको मिलेगा देख सकते हो आप इंजन निन्नों परसेंट में निन्नों परसेंट को इसका इंजन वैल ओके कंडिशन में यह टेक्टर आपको मिलेंगा यह देख सकते हो आप इसका मैं मोडल आपको बता देते हूँ दोजार पांच मोडल यह टेक्टर है दस पेंटी इसके पिछले टाई है शितर परसेंट और इसके अगले टाई है शितर और 80 परसेंट के बीच में और इंजन निन्नों परसेंट वेल ओके इंजने और लिप्ट का काम कंप्लीट कैंची का काम कंप्लीट और यह बॉनेट पर तो हाँ कलर अटा हुआ है यह बिल्कूल है जो को वो ओजन कलर है इसका यह देख शो तो यह आपको 60 भी आपको साथ में मिलेंगा यह देख शो तो बिल्कूल ओजन कंडिशन में यह ट्यक्ट आपको जास्तान में कम मिलेंगा पिल्कूल इसे इसे त्यक्ट बिल्कूल कम मिलते हैं जैस्तान में और यह डिजल भी कम पीते हैं किया होता है वह ज्यादा पेते हैं यह देख सकते हूं आप कितना सुन्द दीक्ने के लिए लाइक लगता है आपको और इसकी प्राइज बिल्कुल सस्ती जें मैं आपको प्राइज की बात भी बता देता हूँ आप वेडियो को एंड तक जरूर देना तो मैं इस ट्रैक्टर की पूरी पूरी जान कई आपके बीच में बताऊंगा मैं बिल्कूर साब कंडिशन में यह ट्रैक्टर आपको मिलेगा जास्तान में नागोर जिले में यह ट्रैक्टर भी को हुए है यह देख सकत हो आपको हुग पलेट वह आपको साथ में मिलेगी जोलिंग पत्यों दोनों सापती हैं कोई टुटी वगड़ा नहीं है बिल्कूल ओइजन है दोजार पांच की चारूं विल्लों दोजार पांच की हैं यह देख सकता है अब इसकी ट्रैक्टर की परईज की बाद आ जाती है तो इस ट्रैक्टर की परईज की बाद है दो लाग पत्चीस जार इस ट्रैक्टर की परईज है बिल्कूल तो जादा भी है पर इसको आप मैं मुबाइल नम देता हूं इससे आप कॉंटेस्ट करें और इसके पांच दस जार इस ट्रैक्टर की येट कम हो जाती हैं ये इसका सोदा दो लाग बीस यार पन्य अजार के बीच में इस ट्रैक्टर का सोदा हो जाएगा आपको मैं गाएंटी के साथ कहता हूं और जो भी भाई ट्रैक्टर लेना चाहते हो तो कमेंड बक्स में मेरा नमबर है आप संपरक कर सकते हो और इस ट्रैक्टर की पराज की बाद आपको बता देता हूं दो लाग बीस पत्चीस जार के बीच में इसका सोदा हो जाएगा आपका इसकी पराज तो फिक्स हैं दो लाग पत्चीस जार तो ही आपको तिन चाल्जा इस ट्रैक्टर की जेट कम हो जाती हैं उमीद गाता हूँ यह वीडियो आपको जरू पसंद है एक बास वीडियो आप लाइक जरू कर दिना अगले वीडियो